Realme TV India में लॉन्च हो चुका है और ये पहला टीवी है जिसमें MediaTek quad core processor का उपयोग किया गया है। आमतौर पे जितने भी स्मार्ट टीवीज़ मार्केट में अवेलेबल है, शायद आप लोगों को पता नहीं होगा, लेकिन ज़्यादा करके उन टीवीज़ में Amlogic quad core processor का उपयोग किया जाता है। तो चलिए देखते हैं कि ये जो MediaTek powered smart TV है, इसमें ऐसी क्या खास बात है। देखते रहिए। जब तक मार्केट में कंपटीशन नहीं होगा तब तक यूज़र के पास कोई ऑप्शंस नहीं बचता है, मतलब कि उनके पास जो भी चीज़ अवेलेबल है उन्हें उसे खरीदना पड़ता है। अब क्योंकि MediaTek powered smart TVs market में आ चुके हैं तो यूज़र के पास ऑप्शन मिल गया है। अब वो चाहे तो MediaTek powered TVs के लिए जा सकते हैं या फिर Amlogic या फिर अन्य जो प्रोसेसर्स अवेलेबल है मार्केट में उसके लिए जा सकते हैं। शायद आप लोगों को ये जान के हैरानी होगी कि MediaTek बहुत सारी अन्य चीज़ों में भी इन्वॉल्व है, मोबाइल फ़ोन्स ही नहीं बल्कि ये जो टीवी है इसमें भी, और MediaTek के जो chipset है ये दूसरे प्रोडक्ट्स में भी उपयोग किया जा रहा है। ज़्यादा करके चांसेस है कि आपके घर में जो राउटर है या फिर जो सिक्योरिटी कैमरा है उसमें भी हो सकता है कि MediaTek chipset का उपयोग किया जा रहा हो। वैसे जो MediaTek chipset जो Realme TV में उपयोग किया गया है ये कॉर्टेक्स ए फिफ्टी थ्री है, और ज़्यादा करके जो दूसरे टीवीज़ हैं जिनमें Amlogic या अन्य chipset का उपयोग किया गया है वो भी कॉर्टेक्स ए फिफ्टी थ्री है। लेकिन दूसरे टीवीज़ में ज़्यादा करके आपको माली 450 M P three G P U मिलता है, और ये जो Realme का टीवी है जिसमें MediaTek का chipset का उपयोग किया गया है इसमें है माली 470 M P three G P U. ये जो माली 470 M P three G P U है ये Chroma boost feature support करता है, जो कि आपने Realme के बहुत सारे स्मार्टफोन्स में देखा होगा। ये जो Chroma boost फीचर है ये कलर्स को एनहांस करता है, तो वही सेम technology इस टीवी मतलब कि Realme TV में भी उपयोग किया गया है, और ये पॉसिबल है MediaTek chipset के साथ में। वैसे तो मैंने Realme TV का अनबॉक्सिंग कर दिया है और उस वीडियो में मैंने इस टीवी के जो फीचर्स हैं उनके बारे में डिटेल्स में बात किया था, लेकिन इस वीडियो में मैं खास करके MediaTek processor और इससे रिलेटेड फीचर्स के बारे में बताने वाला हूँ। ये जो टीवी मेरे पास है ये 43 इंचेस का टीवी है, फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ में आता है, Chroma boost पिक्चर technology का उपयोग किया गया है, कलर्स और व्यूइंग एंगल्स बहुत ही बढ़िया है। ये 1GB RAM और 8GB storage के साथ में आता है। इनिशियली मुझे लगा कि ये जो 1GB RAM है शायद कम पड़ सकता है, क्योंकि बहुत सारे जो टीवीज़ हैं वो ज़्यादा रैम के साथ में आते हैं, लेकिन जब मैंने इस टीवी का उपयोग करना शुरू कर दिया तो मुझे कहीं पर भी लैग नज़र नहीं आया। नेटफ्लिक्स हो या अमेजॉन प्राइम हो, बहुत ही बढ़िया तरीके से स्मूथली प्ले हो रहा था। इनफैक्ट यूट्यूब के जो वीडियोज़ हैं वो भी बहुत ही बढ़िया तरीके से प्ले हो रहे थे। वैसे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसमें सिंगल बैंड वाईफाई है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का, फाइव गीगाहर्ट्ज़ की ज़रूरत नहीं है। वैसे भी ये जो टीवी है फुल एचडी रेजोल्यूशन सपोर्ट करता है और इसमें ब्लूटूथ 5.0 technology का उपयोग किया गया है, जो कि एक बहुत ही बड़ा इंप्रूवमेंट है कह सकते हैं। और जो रिमोट दिया हुआ है वो भी ब्लूटूथ रिमोट है और काफ़ी इंटरेस्टिंग किस्म का रिमोट है। बहुत ही कम बटन्स दिया हुआ है और कुछ डेडिकेटेड बटन्स दिया हुआ है जिससे आप स्पेसिफिक एप्लीकेशंस को इंस्टेंटली लोड कर सकते हैं। इस टीवी में जो मीडियाटेक क्वाड कोर प्रोसेसर का उपयोग किया गया है ये बहुत ही स्टेबल है और काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दे रहा है। लेकिन ये जो चिपसेट है ये बहुत ही पावरफुल है, खास करके जो 470 MP3 GPU जो है, इसके लिए आप गेमिंग ट्राई कीजिए इस टीवी पर। इनफैक्ट मैंने गेमिंग ट्राई किया है और मैंने मेरे पास जो गेम पैड था उसे ब्लूटूथ के ज़रिए इस टीवी के साथ में कनेक्ट किया है और देख सकते हैं कि इस टीवी पर आप गेम्स बहुत ही स्मूथली प्ले कर पाएंगे। वैसे मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतना स्मूथली गेम मैं इस टीवी पर खेल पाऊंगा। और कभी-कभार ऐसा होता है कि जब आप नए गेम्स इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पर कुछ ना कुछ आपको लैग टाइप का देखने को मिलता है, उसके बाद में स्टेबल हो जाता है। वैसा मुझे इस टीवी पर नज़र नहीं आया, एकदम स्मूथ परफॉर्मेंस था। इतना स्मूथ था कि मैंने और भी गेम्स जो है उन्हें डाउनलोड किया है टेस्टिंग करने के लिए।
तो दोस्तों इस टीवी का परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया है। इसमें 24 वॉट्स के दो स्पीकर्स दिया हुआ है, साथ में दो ट्वीटर्स भी दिया हुआ है। टोटल चार स्पीकर्स है, जिसके कारण जो साउंड क्वालिटी है बहुत ही इंप्रेसिव किस्म की इसमें से आती है। और ये जो मीडियाटेक क्वाड कोर चिपसेट है बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। देख सकते हैं कि इस पर आप बढ़िया गेम्स भी खेल पाएंगे जो खास टीवी के लिए बनाया हुआ है। और जहाँ तक गेमिंग का सवाल है, आप रियलमी का जो रिमोट है इसका उपयोग करके भी गेम्स खेल पाएंगे, लेकिन बेहतर एक्सपीरियंस के लिए अगर आपके पास कोई गेम पैड है तो ब्लूटूथ के ज़रिए आप उस गेम पैड को कनेक्ट कर पाएंगे। वैसे गेमिंग एक्सपीरियंस इस टीवी पर काफ़ी बढ़िया रहा और काफ़ी एडिक्टिव किस्म का भी है। तो दोस्तों अगली बार जब कभी आप कोई smart tv खरीदने जाए तो ज़रूर चेक कीजिए कि उसमें किस प्रकार के चिपसेट का उपयोग किया गया है।
Realme TV का जो प्राइसिंग है शुरू होता है twelve thousand nine hundred ninety nine rupees thirty two inches का, और जो 43 इंचेस का टीवी है उसका प्राइसिंग है twenty one thousand nine hundred and ninety nine rupees. तो दोस्तों ये जो MediaTek chipset है इसमें बहुत सारे प्रीमियम फ्लैगशिप फीचर्स दिया हुआ है। तो अगर आप एक टीवी खरीदना चाहते हैं तो MediaTek powered tv एक बेहतर ऑप्शन होगा।
Realme TV जिसमें MediaTek chipset का उपयोग किया गया है, आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।